नमस्कार, Himachal Abhi Abhi के Radio bulletin के साथ मैं भावना ठाकुर। पेश है अब तक के प्रमुख समाचार। सबसे पहले हेडलाइंस। सी एम सुक्खू बोले, कांग्रेस चुनाव के लिए पूरी तरह तैयार, स्वच्छ छवि वाले प्रत्याशी मैदान में उतारेंगे। विक्रमादित्य सिंह बोले, कंगना रनौत अच्छी अभिनेत्री पर क्वीन ऑफ कंट्रोवर्सी भी, श्री राम सद्बुद्धि दे। प्रतिभा बोली, कंगना युवा चेहरा, इसलिए कांग्रेस भी यूथ आइकन पी डब्ल्यू डी मंत्री को उतारना चाह रही। राज्य चुनाव विभाग ने साइकिलिस्ट जसप्रीत को बनाया गया state election icon. H P U में नए सत्र के लिए सोलह मई से शुरू होंगी प्रवेश परीक्षाएं, शेड्यूल जारी। चार माह बाद खुले शिकारी देवी मंदिर के कपाट, बर्फ के बीच दर्शन करने पहुंच रहे श्रद्धालु। अब समाचार विस्तार से। सी एम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि कांग्रेस चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार है, जल्द प्रत्याशियों की घोषणा की जाएगी। प्रत्याशियों के पैनल तय हो चुके हैं। कांग्रेस अच्छे व स्वच्छ छवि वाले प्रत्याशियों को मैदान में उतारेगी। नई दिल्ली से लौटने के बाद सी एम सुक्खू ने कहा कि प्रत्याशियों के चयन के लिए अंतिम चरण की चर्चा हो चुकी है। अंतिम चरण में चुनाव है, इसलिए सोच विचार के बाद प्रत्याशी तय होंगे। लोक निर्माण मंत्री और मंडी संसदीय सीट से कांग्रेस के संभावित प्रत्याशी विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि कंगना रनौत अच्छी अभिनेत्री हैं, लेकिन क्वीन ऑफ कंट्रोवर्सी भी उनकी पहचान है। उनके गोमांस खाने की बातें आई ऑन रिकॉर्ड हैं। अगर आज वह मुकर रही हैं तो क्या कहें। कंगना को राजनीति की ए बी सी तक नहीं पता। भगवान श्री राम उन्हें सद्बुद्धि दे। उन्होंने कहा, चुनाव हिमाचलियत के नाम पर लड़ा जाएगा, वह किसी भी सूरत में जीत नहीं सकती। कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने भी संकेत दिए कि मंडी लोकसभा से विक्रमादित्य सिंह चुनाव लड़ सकते हैं। उन्होंने कहा, कंगना रनौत भी युवा हैं और छत्तीस सैंतीस साल की हैं, विक्रमादित्य सिंह भी चौंतीस साल के हैं। ऐसे में सभी का सुझाव था कि बराबरी में कंपटीशन हो। विक्रमादित्य सिंह भी यूथ आइकन है। तीन दिन पहले दिल्ली में हुई कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग में अचानक विक्रमादित्य सिंह का नाम मंडी लोकसभा सीट से आगे आया है। शेष समाचार ब्रेक के बाद।
आपके स्वास्थ्य का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल, कांगड़ा, हिमाचल।
मंडी जिला के अपर समखेतर क्षेत्र के निवासी साइकिलिस्ट जसप्रीत पाल को स्टेट इलेक्शन आइकॉन बनाया गया है। राज्य चुनाव विभाग की ओर से मुख्य निर्वाचन अधिकारी मनीष गर्ग और साइकिलिस्ट जसप्रीत पाल के बीच आज यहां एक समझौता दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए गए। जसप्रीत पाल एक साइकिलिस्ट होने के साथ साथ एक पेशेवर फोटोग्राफर भी हैं। इसके अलावा उन्होंने बाल साक्षरता, पर्यावरण संरक्षण जैसे सामाजिक सरोकारों में भी अपना अतुलनीय योगदान दिया है।
Himachal Pradesh विश्वविद्यालय के शैक्षणिक सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए कैंपस में संचालित किए जा रहे स्नातक और स्नातकोत्तर डिग्री कोर्स में प्रवेश लेने के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षाओं की तिथियां तय कर पूरा शेड्यूल जारी कर दिया। वीवी में सोलह मई से नए सत्र के लिए प्रवेश परीक्षा का दौर शुरू होगा, जो छह जून को होने वाली बीएड की प्रवेश परीक्षा तक जारी रहेगा। वीवी के अधिष्ठाता अध्ययन प्रोफेसर बी के शिवराम ने शेड्यूल जारी किया है। मंडी जिले की सबसे ऊंची चोटी माता शिकारी देवी के कपाट चार माह बाद सोमवार को पर्यटकों और श्रद्धालुओं के लिए खुल गए हैं। सोमवार को बर्फ के बीच कई श्रद्धालु माता के दर्शन करने के लिए पहुंचे। मंगलवार से शुरू होने जा रहे चैत्र नवरात्रों से शिकारी देवी मंदिर में भारी भीड़ उमड़ने की उम्मीद है। मंदिर में पुजारी तैनात हो गए हैं। साथ ही सुरक्षा की दृष्टि से होमगार्ड के जवानों ने भी मोर्चा संभाल लिया है। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।